सबसे वेखले काम कोर्शन को रीट करेंगे। एक सॉलिड है किस सेब का कोन सेब का सब्स यह रहा है एक सॉलिड जो है को थी अधि वहुआ है और गल्ट कोशन हाब पढ़ेंगे इसेटंडिंग औन हमेस्पीर जो यह आपका कोन है न यह एक हैमेस्पिएर के ऊपर है ऐसे ठेक है कोशन पढ़के बोध विद बोध दिया रड़ आए बीग इक्वल टू वन सेंटीमेटर मतलब क्या इसका मतलब कों का कों की रेडियस और हैमेस्फियर की रेडियस दोनों कितनी है वन सेंटीमेटर मतलब रेडियस ओफ कों इक्वल टू रेडियस ओफ हैमेस्फियर इक्वल टू वन सेंटीमेटर दोनों का रेडियस सेम है आगे पढ़ते कोशन को एंड हाइट और दा कोउन इस एक्वल टू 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 इस रेडियस मतलब जोकौन की हाइट न जोकौन की हाइट है वह उसकी रेडियस के एकक्वल है ठीक है तो कों की है कितनी कोन की क्या रेडियस है 1 cm तो कोन की जो हाइट है वो रेडियस के एककोल है यानि कि हाइट ओफ कोन एककोल टू 1 cm ओके तो हमसे क्या आप मांग रहा है वो वो कह रहा है आप से कि find the volume of the solid in terms of pi मतलब हमें इस solid का निकालना है बॉल्यूम पाई के ट्रम में पाई के ट्रम मतलब हमारे answer में पाई आना चाहिए पाई रहना चाहिए मतलब यह हुआ कि हम इसको solve करते वक्त पाई की value को put नहीं करेंगे ठीक है तो हमें दिख रहा है कि यह solid जो है दो चीज़ से मिलके बन रहा है एक कोन है और एक हैमिस्पियर है तो अब बात कर रहा है वह volume की मतलब कोन का volume plus hemisphere का volume ठीक है तो यहां पर क्या कोन का volume होता है 1 upon 3 pi r square h hemisphere का volume होता है 2 upon 3 pi r cube खोशक को easy बनाओ इतना common हो सके common ले लो ठीक है तो common क्या रहा है इतनो हो रहा है pi r square upon 3 यह common आ गिया ठीक है तो यहां बचेगा हमारे पास h और यहां बचेगा हमारे पास 2 r ओके अब हमने pi नहीं रखना क्योंकि answer मांगरा pi के ट्रम पे तो हम pi put नहीं करेंगे तो pi आप कैसी रहेगा r कितना है radius कितनी है 1 ठीक है तो 1 का square height कितनी है कोन की 1 और radius 1 ठीक है तो कितना हो गया इसका answer 1 का square 1 होगा यहां पर 1 plus 2 pi upon 3 into 3 cancel हो गया यानि कि क्या हो गया pi centimeter cube यानि कि जो जिस solid का वो volume मांग रहा है उसका volume आया pi centimeter cube ओके सबस्ब्सक्राइब करेंगे हम देखे रचेल and engineering student was asked to make a model saved like a cylinder ठीक है रचेल एक engineering student है और उससे कहा गया एक model बनाने के लिए जो cylindrical shape का होगा आगे पढ़ते हैं with two cones attached at its two ends मतलब कुछ ऐसा बनेगा यह आपका एक cylindrical model है और पोश्चन में कहा इसने कि इसके दोनों ends पे इसके दोनों ends पे दो कौन सुंगे तो एक कौन सब्सक्राइब यह हो गया और एक कौन यह हो गया ओके तो कुछ ऐसा है model ठीक है आगे बोल रहा है यह model बना है यह एक aluminum seat से बना हुआ है ठीक है इस पकार का यह हिस्सा इसलेंडर कर बाकि कौन और यह कौन देखें दा डायमेटर ऑफ दो मोडल इस त्री सेंटीमेटर जो यह जो यह आपर इसकी डायमेटर के थी सेंटीमेटर यानिकि डायमेटर मतलब स्लेंडर के लिए सेंटीमेटर होगा और कौन के लिए देखें सेंटीमेटर ही होगा तो यह पर सब्सक्राइब और यह जो ज़न्टर के लिए पाठ के लिए सेम होगी हाला आगे पड़ते हैं एंड इस लेंथ इस 12 सेंटीमिटर मॉडल की पूरी लेंथ कितनी होगई 12 सेंटीमिटर चकल लो मॉडल की पूरी लेंथ 12 सेंटीमिटर ओके यहां से लेकर यहां पर दक अगे दिखे if each cone has a height of 2 मौदल इस मॉडल में कितनी हवा होगी ठीक है तो इस मॉडल में कितनी हवा होगी हाँ होगी हवा ह W y 21 यह जब समय होगी तो मिद्स नायती कि दो सर्क तो सब्सक्राइब मतलब बाट्र शाड्र दच्य एम थे लिए प्लस, बॉल्म ओफ सलेंडर, प्लस, बॉल्म ओफ कॉन, वणप ओन थेरी, पाई, आर्ज कोईर, एच्छ, ठीक है? क्योंकि यह पुरा मॉडर जो है, एक स्लेंडर और दो कॉन से मिलके बना है, और हमको निकालना है बॉल्म हवा का, तो हवा इस पुले मॉर्णका के अंदर होगी यह हमने को हई लिए थे सबसे पहले निकाना पड़ेगी में तो किसे निकालेंगे यह हाइट तो कोन की हो गई कितनी है इतना हो गया तो इतना हो गया चार तो हो गया कौन के पास कितनी वर्सती आठ याठ यान कि 8 cm होगी इस स्लेंडर की हाइट ठीक है तो पूरा बारा है तो दो यहां से मैनस दो यहां से मैनस तो फोर हो गया कितना एट सेंटिमिटर यानि कि जो हमारा स्लेंटिकल पार्ट आया उसके हैट कितनी होगी 8 cm अब मैं निकार आव वालियूम तो बोलिम ओपोन प्लस बोल्यम ऑफ और टो दो नों का डाविटर रिडियस और हैट सेम है इसको आशा लिख सकते हैं तो फोल की वालिम ऑफ शेंडर वोके, बॉलिम अफ कॉन प्लस बॉलिम आ सिलेंडर ठीक है, देखे, बॉलिम अफ कॉन बना पान थिरी, पाई आर स्क्वेर एच अब कॉन की हईट, ह1 माननी गी तो ह1 अब कितने कॉन है, दो कॉन, तो इंट्री 2 ठीक है प्लस बॉर्लिंग को इजी बनाओ मतलब कॉमन ले लो कॉमन लेने से कोशन आपकर इजी बन जाएगा है पाई किया रगना है 220 अपान सेवन कि और आरफ कितना हुपाया है ठीक है ठीक है तो अबए टेय। रखने आपने 22 उपान सेवन आर चेटना है ठीक है और इसक्वाय ठीक है और यहां पर 2 upon 3 और H1 कितना है? H1 2 है ठीक है? फ्लस H2 कितना है? H2 8 है तो यह रखा हमने तो 22 upon 7 into 3 into 3 upon 2 into 2 तो यह square है तो 3 का square और 2 का square जाएगा ठीक है? और यह जागा आपका 2 to 4 upon 3 plus 8 तो यहाँ पर यह रख cancel होगे है से 11 time हाना तो 11 into 9 upon 7 plus 14 ओके? यह मिल्टिर लए होगी है इसका और यहाँ पर ले लो LCM तो 4 plus यहाँ 1 होगा 24 होगा ठीक है? तो कितना होगी है? 99 upon 14 28 upon 3 ठीक है? तो इसको इससे cancel होगा 33 time और 14 तूजा 28 तो खमार पास क्या बचा? 13 into 2 तो इन्हें multiply कर तो 236 236 तो यानि कि 66 cm3 मतलब इस मॉडल में जो हवा होगी उसका बॉल्यम कितना होगा? 66 cm3 हम इसको यह भी बोल सकते हैं कि इस मॉडल का बॉल्यम 66 cm3 है जाए इस में हवा हो या पानी हो ठीक है? जाए जाए जाए